नमस्कार, आप देख रहे हैं NEXT9NEWS और मैं हूं आपके साथ दिनेश कुमार। दिल्ली के बॉर्डर पर आने के लिए किसान हरियाणा और पंजाब की सीमा पर जद्दोजहद करते हुए नजर आ रहे हैं। किसानों और पुलिस के बीच हिंसक प्रदर्शन देखने को मिल रहा है। जिस तरीके से पुलिस के द्वारा आंसू गैस के गोले छोड़े गए, रबर बुलेट्स चलाई गई, उसके बाद से किसानों में अफरा तफरी का माहौल भी देखने को मिल रहा है। विपक्ष यहाँ पर केंद्र सरकार को घेरता हुआ नजर आ रहा है। किसानों का साफ आरोप है कि यहाँ जो आश्वासन केंद्र सरकार की तरफ से 2020 में किसान आंदोलन के दौरान दिया गया था और जब 13 महीनों तक आंदोलन करने के बाद किसान घर वापस लौट गए थे, आखिरकार 2 साल बीत जाने के बाद भी केंद्र सरकार यहां पर अपने आश्वासन को पूरा करती हुई नजर नहीं आ रही है। इस पूरे मामले पर समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने क्या कुछ कहा, सुनिए जरा।
दिल्ली यूपी बॉर्डर में भी लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं, किस तरह से देख रहे हैं पूरे को?
दे ये किसानों का सवाल ये नया नहीं है। इससे पहले भी देश के महत्वपूर्ण किसान संगठनों ने सरकार से मांग की थी कि एमएसपी उन्हें दी जाए और उसके लिए कानून बने। तीन काले कानून जिस सरकार ने बनाए हों, 800 से ज़्यादा किसानों ने जान दे दी हो और जब चुनाव आया तो सरकार ने स्वीकार किया और तीनों काले कानून वापस ले लिए। वही बात फिर उठी है। किसान एमएसपी चाहते हैं और एमएसपी का कम से कम कानूनी अधिकार किसानों को मिले, तब जब आपने स्वामीनाथन जी को भारत रत्न से सम्मान दिया है। अगर आप एक तरफ तो स्वामीनाथन जी को भारत रत्न से सम्मान कर दे रहे हैं, वहीं देश के सबसे बड़े किसान नेता चौधरी चरण सिंह जी उनको भारत रत्न दे रहे हैं, तो आखिरकार आप किसानों को क्यों भूल रहे हैं? एक तरफ जहां आप भारत रत्न दे रहे हैं, उसके साथ साथ आपको किसानों के लिए एमएसपी दे देना चाहिए और कानून बना करके उन्हें एमएसपी किसानों को मिले। अर्थव्यवस्था 5 ट्रिलियन जल्दी तब पहुंच जाएगी जब किसान हमारा खुशहाल होगा। हमारा जितना किसान खुशहाल हो जाएगा उतनी ही रफ्तार से 5 ट्रिलियन नहीं और ऊपर इकोनॉमी चली जाएगी। अगर किसानों को लाभकारी मूल्य जो सरकार ने कहा था कि आय दोगुनी कर देंगे, मान लीजिए अगर ये सरकार आय दोगुनी कर ले जाए तो 10 ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी तुरंत बन जाएगी।
लेकिन सरकार।
तो आपने सुना यहाँ पर जिस तरीके से अखिलेश यादव कह रहे हैं कि यहाँ पर केंद्र सरकार को किसानों की मांग को मानना चाहिए, उनकी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए तमाम वो कोशिश करनी चाहिए जिससे कि देश की किसान का भला हो। देश का किसान जब आगे बढ़ेगा तभी ये देश तरक्की करेगा। आने वाले वक्त में यहाँ पर हम केंद्र सरकार से अपील करना चाहते हैं कि जो किसान हैं उनसे ज़्यादा से ज़्यादा उनको लाभ पहुंचाया जाए और आने वाले वक्त में देश के किसान की स्थिति को सुधारने के लिए विचार किया जाए। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS.